स्वेर में सोलीशन चेप्टर 10 क्वेशिन नूमबर 11 क्वेशिन क्या है स्वेर में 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 स्वेर म अब हम पुचा है कि यह जो contact में है यहां से अगर हम tangent pass करें तो इस tangent के about moment of inertia कितना होगा तो moment of inertia कितना होगा वो निकालना है तो सबसे पहले एक स्वेर की वज़े से निकाल देता हूँ फिर दूसरे स्वेर की वज़े से भी सेम होगा क्योंकि यह दोनों सेम tangent है तो देखो यह अपना center होगा एक स्वेर का यह दूसरे स्वेर का center तो मेरेको तो diameter से moment of inertia कितना होता है वो पता है ये कितना होता है ये IG है ये मेरे को निकालना है ठीक है ये मेरे को पता है moment of inertia passing through diameter ठीक है ये कितना होता है IG होता है यह होता है 2 by 5 mR square राइट 2 by 5 mR square होता है जो diameter से pass होता है अब देखो यहाँ पर मैं parallel axis theorem apply कर सकता हूँ parallel axis theorem क्या होता है कि अगर आपको moment of inertia find करना है और आपको moment of inertia given है parallel to parallel to जिससे find करना है और जो given है वो center of mass से pass होना चाहिए तो यह center of mass से pass हो रहा है और यह दोनों parallel भी है तो यहाँ पर हम parallel access apply कर सकते हैं तो parallel access apply करेंगे तो i is equal to क्या हो जाएगा i is equal to ig प्लस इन दोनों के बीच में distance इन दोनों के बीच में distance क्या parallel line है इन दोनों के बीच में distance कितना है र तो mR square हो जाएगा ठीक है sorry r में लिएता है x लिएता है mx square हो जाएगा और x की value क्या है x की value r है ठीक है तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ first की वेज़ास आएगा वो first की वेज़ास आएगा ig plus mr square यानि यह आएगा 2 by 5 mr square plus mr square यानि यह आएगा 5527 mr square i5 यह first sphere की वेज़ास आया इससी तरह से second sphere की वेज़ास क्या आएगा 7 by 5 mr square राइट तो total moment of inertia कितना आएगा i1 plus i2 277 14 14 by 5 mr square अगर आपको कैसे भी question का video solution चाहिए तो चैनल subscribe कहिए तो जो भी question हो comment box no question number or chapter number comment कीजिये